के दिमाग में सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आ रहा है कि सर ये 150 दिन में क्या सच में गेट क्लियर हो सकता है? 150 दिन में जितना आपका टेक्निकल नॉलेज इंपॉर्टेंट है ना, उससे कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आ, आपका मैनेजमेंट कैसा है।
तो आप बिल्कुल ये मानकर चलिए कि अराउंड आप अगर 65 क्वेश्चन है तो उसमें से 30 परसेंट क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनका, जिनको आपने कहीं ना कहीं पहले पीवाईक्यू में देखा होगा।
Hello students, welcome to physics Wallah GATE Wallah. तो अप्रोक्सीमेटली पाँच महीने बचे हैं, आ, देखा जाए तो करीब करीब 150 दिन। और अगर आपका सपना है कि आपको आईआईटी जाना है या फिर आपको पीएसयूज में जाना है या आईएससी बैंगलोर से आपको एमटेक करना है, एमएस करना है, उस केस में आपको टॉप नॉच रैंक मतलब टॉप 100 रैंक, टॉप 200 रैंक को टारगेट करना पड़ेगा। तो देखिए जनरली देखा जाए तो मोस्ट ऑफ द ब्रांचेस में 75 प्लस मार्क्स अगर आप लेके आते हो तो आपको मोस्ट ऑफ द सारे ऑप्शन अवेलेबल होते हैं। मतलब आप पीएसयू जाना चाहे तो जा सकते हो, आप आईएससी जाना चाहे तो जा सकते हो, आईआईटी जाना चाहे तो जा सकते हो, अगर आपके 75 प्लस मार्क्स आ रहे हैं तो। जनरल कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूं। लेकिन फिर भी मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आपको 80 प्लस मार्क्स टारगेट करने चाहिए, क्योंकि क्या होता है ना, आप कोई आदमी दुनिया में परफेक्ट नहीं होता है यार। देखो अगर आप 75 टारगेट करके चलोगे, कुछ ना कुछ तो मिस्टेक होगी ही होगी, कुछ ना कुछ डेविएशन आएगा ही आएगा। तो हो सकता है आप 75 टारगेट करके चल रहे हो, आपके 70 मार्क्स आ गए। अब 70 मार्क्स जब आपके आ जाते हैं तो बहुत डिफिकल्ट हो जाता है आपके लिए पीएसयू वाला सपना। आईआईटी वाला सपना तब भी, भी आप पूरा कर सकते हो, लेकिन अगर आपका मन है कि अभी आपको पीएसयू के लिए जाना है तो शायद वो फुलफिल ना हो पाए। तो सबसे बेस्ट जो ऑप्शन अवेलेबल है बच्चों के लिए वो मुझे लगता है कि 80 प्लस मार्क्स के लिए अगर आप टारगेट टारगेट करते हो, राइट, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे का डेविएशन भी होता है तो आप तब भी, भी आप पीएसयू जाना चाहो या जहाँ पे भी जो भी आपका गोल है वो आप गोल को फुलफिल कर सकते हो। अब सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या आता है कि अभी बहुत सारे बच्चों ने पढ़ाई जस्ट स्टार्ट की है, किसी किसी ने तो गेट की प्रिपरेशन जस्ट स्टार्ट की है, कोई कोई ऐसा लड़का है जिसका भी स्टार्ट तो तीन चार महीने पहले कर दी थी लेकिन इतना स्लो चल रहा था कि सिर्फ दो या तीन ही सब्जेक्ट हो पाए हैं, राइट। तो अब उसके दिमाग में सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आ रहा है कि सर ये 150 दिन में क्या सच में गेट क्लियर हो सकता है? झूठ मत बोलना सर, क्या सच में गेट क्लियर हो सकता है या गेट में अच्छी रैंक आ सकती है? तो मैं आपको क्लियर कट बताना चाहूँगा, कोई भी देखो मुझे झूठ बोल के कुछ मतलब है नहीं, ना मुझे कुछ झूठ बोल के मिलने वाला है, राइट, ना मेरी सैलरी बढ़ने वाली है, ना मेरा कोई भी फायदा होने। हाँ ये बात जरूर है, अगर मैं आपको सही गाइडेंस दूँगा, कभी जिंदगी में मिल जाओगे टहलते हुए तो कम से कम नमस्ते तो कर ही दोगे। इतनी रिस्पेक्ट आपके अंदर तो रहेगी ही अगर अगर मैंने कुछ भी अच्छा गाइड किया आपको। तो आ, मैं आपको सच बताना चाहता हूँ कि अगर आपने preparation अभी तक नहीं स्टार्ट की है, सच बता रहा हूँ, और आप टारगेट करते हो कि 150 दिन में आप 80 प्लस मार्क्स लेके आए, तो ये मतलब बहुत ही डिफिकल्ट टास्क है। अनटिल अनलेस आपका बीटेक बहुत ही शानदार गया है, आपका मोस्ट ऑफ द कॉन्सेप्ट में कमांड है, चीजें अच्छी है, तो हो सकता है, अदरवाइज बहुत रेयर चांसेस हैं, बहुत रेयर चांसेस हैं, मतलब कम चांसेस हैं। लेकिन अगर आपने एटलीस्ट दो चार सब्जेक्ट भी पढ़ के रखे हुए उसमें कमांड है, या ड्यूरिंग बीटेक अगर आपके मोस्ट ऑफ द सब्जेक्ट में थोड़ा एवरेज बेसिक बेसिक नॉलेज अगर आपको है, तो ये पॉसिबल है। मैं आपको छोटी सी स्टोरी से स्टार्ट करना चाहूंगा, एकदम सही स्टोरी है, मुझे लगता है 2016 की बात है ये गेट, और वो बच्चे ने GATE 2017 exam दिया था। तो कर्नाटका का एक बच्चा था, मोहित नाम था उस बच्चे का। तो वो बच्चा कोई बहुत टैलेंटेड तो नहीं था, देखो अपने बीटेक में भी बहुत टैलेंटेड नहीं था। फिर बीटेक में उसका कुछ टाटा मोटर्स में जॉब लग गई, नाम तो टाटा मोटर्स का था लेकिन एक्चुअली वो टाटा की वर्कशॉप पे था, प्राइवेट कॉलेज से था, तो टाटा की वर्कशॉप में जॉब लगी थी उसकी, मतलब मैनेजमेंट करने का ये सारा कुछ प्रोसेस था उसका। तो वहां पे भाई सेटिस्फैक्ट्री जॉब उसको नहीं लगी। आ, तो दो चार महीने बाद उसने छोड़ दिया। और जहां पे मैं पहले ऑफलाइन क्लास पढ़ाता था वहां पे एक बैच चलता था, winter crash batch. Winter crash batch generally start होता था अक्टूबर फर्स्ट वीक से, अक्टूबर फर्स्ट वीक में स्टार्ट होता था। वो लड़का अक्टूबर फर्स्ट वीक में बैच ज्वाइन करता है। अब वो पहले से ही बहुत अच्छा स्टूडेंट नहीं था, कॉलेज में भी वो मिडिल में ही आता था, मतलब आ, ना ही कभी टॉपर रहा था, ना ही कभी ऐसा होता था कि फेल हो गया या फिर कुछ प्रॉब्लम हो रहा है या फिर बहुत बिलो बिलो है, ऐसा भी नहीं था, मीडियम टाइप का लड़का था। तो जब उसने अपने सीनियरों और इन सारे लोगों से बात बात किया तो आ, मतलब उन्होंने सजेशन दिया ठीक है आप गेट वेट कर लो, जो भी है क्या ही कर सकते हो। तो वो करने लग गया, राइट। फिर उसका रैंक आता है, राइट, मतलब उसने करीब करीब चार महीने ढंग से preparation किया और उसका रैंक आता है 52, और मुझे उसका इंटरव्यू लेने का मौका मिला। तो जब मुझे ये पता चला कि ये लड़का विंटर क्रैश बैच से, ऐसे मैं ज्यादा इंटरेस्ट ले नहीं रहा था शुरुआत में जब सच बोलूं तो, क्योंकि 52 रैंक थी तो इतना ज्यादा मैं इंटरेस्ट नहीं ले रहा था कि हाँ ठीक है तुमने बहुत ठीक है, बहुत बहुत सारे टॉपर्स भी हमारे यहाँ से आए हुए थे, टॉप 10 वाले, 15 वाले, 20 वाले, तो उसको मैं बहुत इंपॉर्टेंस, तो उस समय मतलब ठीक है मुझे इंटरव्यू तो लेना ही था सबका, लेकिन बहुत ज्यादा कोई इंपॉर्टेंस मैं नहीं दे रहा था सच बोलूं तो।
लेकिन फिर क्या हुआ कि जब उस बच्चे ने ये बताया कि सर आ, मैं विंटर क्रैश बैच से था, मैंने सिर्फ चार महीने गेट की preparation की है और मेरी 52 रैंक आई, तो मैं सरप्राइज हो गया, एकदम भयंकर वाला सरप्राइज हो गया कि यार ये कैसे पॉसिबल है, मतलब ये तो कुछ अलग करके आया है, बच्चे टॉप रैंक भी लेके आए लेकिन वो एक एक दो दो साल preparation किए हैं। तो मुझे बहुत ज्यादा इंटरेस्ट आया, तो मैंने उस बच्चे को पर्सनली बहुत डिटेल में सारा कुछ पूछा। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आया सामने। क्या आया उसके सामने कि जब उसने अपने सीनियरों से या फिर अपने क्लासमेट से जो ऑलरेडी गेट वेट क्लियर कर चुके थे या गेट वेट में कर रहे थे, उन सारे लोगों से बात की, तो उन सबने एक ही बात उसको बोली कि देखो भैया तुम्हारे पास टाइम है बहुत कम। तो बोले अच्छा, तो क्या क्या करना चाहिए? तो क्या क्या है, देखो तुम अगर पूरा सिलेबस और पूरा सब कुछ ट्राई करने की कोशिश करोगे, सब कुछ कवर करने की कोशिश करोगे, तो तुम्हारा सिलेक्शन होना भी पॉसिबल नहीं है। तो इस टाइम पे तुम बस क्वालिफाई करने की सोचो, राइट, या फिर 50 नंबर 40 50 नंबर 60 नंबर लाने की सोचो ताकि कहीं एनआईटी से एमटेक मिल जाए। ज्यादा लंबा सोचोगे ना बेटा तो कुछ भी नहीं निकलेगा, गेट निकलेगा अभी तक नहीं। ये सज, लोग उसको बोले थे, उसके फ्रेंड लोग ये बोले थे कि चार महीने में नहीं निकलने वाला, हम तो पिछले एक साल से पढ़ रहे हैं फिर भी हमारा हमें लग रहा है हमारा नहीं निकलेगा, तो तुम्हारा कैसे निकल जाएगा। और ऑब्वियसली, और वो क्ला, क्लास के टॉपर हुआ करते थे जो ये बात बोल रहे थे। तो मैंने कहा फिर तुम्हारी रैंक कैसे आ गई? तो उसने बोला फिर सर जब ये सारी बातें मैंने सुनी तो मैंने डिसाइड किया कि मैं अब केवल एक काम करूंगा कि जो क्लास में हो रहा है बस उतना ही करना है, कुछ भी इधर उधर डेविएट होना ही नहीं है। सर चार महीने की बात है, मतलब चार महीने में वो क्रैश बैच का मैं आपको बता दूं, इंफॉर्मेशन दे दूं थोड़ा सा। वो जो क्रैश बैच था वो आठ घंटे डेली तो केवल क्लास चलती थी, आठ घंटे तो क्लास चलती थी, उसके बाद सेल्फ स्टडी। उस लड़के ने बोला सर मैंने ब्लाइंडली ब्लाइंडली मैंने सिर्फ और सिर्फ क्लास किया। क्लास करने के बाद मैं जब घर जाता था तो वो जो क्लास में हुआ था उसी को रिवाइज करता था और उस प्रीवाईक्यूज लगाता था, या टीचर जो भी मतलब जो बुकलेट वगैरह मिलती थी, बुकलेट के जो क्वेश्चन होते थे वो लगाता था। मैंने तीन महीने लगा, तीन महीने में सिलेबस हो जाता था, तीन महीने मैंने सिर्फ वही किया। चौथे महीने में सिर्फ टेस्ट सीरीज दिया और वही चीजें वापस से पढ़ी जो मैंने पढ़ी थी। इसके अलावा मैंने कोई बुक कभी खोल के नहीं देखी, कभी कोई एक्स्ट्रा रिसोर्सेज यूज नहीं किया, कुछ भी यूज नहीं किया। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है एक्चुअली, राइट। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यार ये बहुत ज्यादा मायने नहीं रखता है कि आप कितने टैलेंटेड हो, ये बहुत ज्यादा मायने नहीं रखता है। आप विश्वास मानिए कि ये मायने बिल्कुल नहीं रखता कि आप बहुत ज्यादा टैलेंटेड हो या बहुत जल्दी पढ़ लेते हो या आप खरगोश हो, कोई मायने नहीं रखता। मायने ये रखता है कि जो आपने डिसाइड किया है, जो आपने Strategy बनाई है, क्या उस Strategy को आप कंसिस्टेंटली फॉलो कर रहे हैं। अगर आप फॉलो कर रहे हो तो आपका सिलेक्शन होना तय है। दुनिया की कोई ताकत आपको रोक नहीं सकती, कोई ताकत रोक नहीं सकती। समझ में आ रहा है? तो मेरा पर्सनल सजेशन अभी ये है कि अगर आप सच में आ, टारगेट कर रहे हो 80 मार्क्स का, आपका जो भी स्टेटस है, मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता कि आपने सारे सब्जेक्ट कवर कंप्लीट कर लिए या दो सब्जेक्ट किए, तीन सब्जेक्ट किए, चार सब्जेक्ट किए, मुझे नहीं पता। लेकिन हाँ, मैं एक चीज जरूर बोलना चाहूंगा कि अगर आपको कुछ पर्सनलाइज्ड डाउट है कि सर मैंने चार सब्जेक्ट किए हैं, मैंने मुझे अब क्या करना चाहिए, दो सब्जेक्ट किए, तीन सब्जेक्ट किए, तो शायद ये सेशन आप रिकॉर्डेड देख रहे होगे। तो जब अगर आप ये सेशन रिकॉर्डेड देख रहे होगे तो आप कमेंट बॉक्स में आप अपना पर्सनल डाउट डाल सकते हो। पर्सनल डाउट कैसे डालना, इसी कमेंट बॉक्स में आप डाल दीजिए, मैं 110% रिप्लाई करूंगा। आपको क्या करना है, आपको सिर्फ इतना लिखना है कि सर मैं अभी थर्ड ईयर में हूं। ये लिखना जरूरी है कि आप किस ईयर में, थर्ड ईयर में है या ड्रॉपर है, क्योंकि थर्ड ईयर की Strategy अलग होगी, फोर्थ ईयर की अलग होगी, ड्रॉपर की अलग होगी। क्योंकि थर्ड ईयर वाले के एग्जाम भी आने वाला है, उसको कॉलेज भी जाना है, फोर्थ ईयर वाले को कम लोड है और ड्रॉपर वाले के पास पूरा दिन है, पूरी रात है। समझ में आ रहा है? तो आपको ये लिखना है पहले कि आप किस ईयर ऑफ बीटेक में हैं या ड्रॉप आउट स्टूडेंट हैं। फिर आपको ये लिखना है कि सर मेरा क्या-क्या सब्जेक्ट अभी तक हो चुका है, कितने मार्क्स का हो चुका है, मैथ्स हो गया है कि नहीं हुआ, एप्टीट्यूड हुआ है कि नहीं हुआ है, वो मतलब बेसिकली अभी तक आपका preparation कितना हुआ है और आपको फर्दर क्या Strategy फॉलो करनी चाहिए, उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में अपना जो भी डाउट है आप डाल दो, मैं उसका 110% रिप्लाई करूंगा। लेकिन ये बात आप जरूर समझ लीजिए कि अगर आपको लाना है 80 प्लस मार्क्स तो आप सीधे-सीधे थोड़ा टाइम दीजिए, राइट, अपने आप को थोड़ा टाइम दीजिए, आप हमसे बात करिए, अपने टीचरों से बात करिए। देखो pw में क्या है, GATE Wallah में क्या है कि हर टीचर का एक टेलीग्राम ग्रुप बना हुआ है, आप नाम से सर्च करोगे आपको मिल जाएगा। लेट से आप सीएस ब्रांच के हो, अभिषेक सर से कुछ पूछना चाहते हो तो आप सीधे अभिषेक सर फिजिक्स वाला आप टेलीग्राम में डालोगे, आपको उनका चैनल मिल जाएगा, आप उन्हें पर्सनली भी भेज सकते हो, ग्रुप में भी भेज सकते हो, राइट। और उनसे सजेशन ले सकते हो, गाइडेंस ले सकते हो कि सर ये ये प्रॉब्लम है। आपको मुझसे मैकेनिकल के हो, मुझसे कुछ पूछना है, आप डायरेक्टली डालिए शिवम सर फिजिक्स वाला या शिवम सर फिजिक्स वाला, ऐसे करके आप डालेंगे तो आपको मेरा चैनल मिल जाएगा। उस चैनल में आके आप मुझसे अपना पर्सनल डाउट भी पूछ सकते हैं। पर अगर इस सेशन से रिलेटेड है तो आप इसी कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए कि भाई क्या प्रॉब्लम है आपको, हम लोग पर्सनलाइज उसका आंसर दे देंगे।
तो इस कहानी का मेरा बताने का मेन मोटो सिर्फ यही था कि बहुत ज्यादा टैलेंटेड मत का मतलब नहीं है। आप थोड़ा बहुत अपने आप को टाइम दीजिए, अपनी एक Strategy बनाइए। देखिए इस पर्टिकुलर 150 दिन में जितना आपका टेक्निकल नॉलेज इंपॉर्टेंट है ना, उससे कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आ, आपका मैनेजमेंट कैसा है, आप सब्जेक्ट को कैसे मैनेज कर रहे हो, आप रिवीजन को कैसे मैनेज कर रहे हो। आप देखो प्रॉब्लम सबके पास है, you are not the only one इस दुनिया में आप अकेले नहीं हो जिसके पास प्रॉब्लम का भंडार है, राइट। सबके पास प्रॉब्लम है, सबके पास प्रॉब्लम है, ठीक है। लेकिन उन प्रॉब्लम को ओवरकम करना ही तो ओवरकम करना ही तो हमारा काम है। Problems are not permanent, problems are come to pass, they right, वो आ रही और चली जाएँगी, आप टेंशन मत लो। प्रॉब्लम्स आई इसीलिए हैं कि आप सोल्यूशन ढूंढो, इसी के लिए तो भाई यही तो डेवलप करना है अपने माइंड में, राइट। तो आपको बहुत टैलेंटेड होने का मतलब नहीं है यहाँ पे। मेन पॉइंट ये है, जो भी आप Strategy बना रहे हो, जो भी आप आप अपने आप को समझिए, अपने अपने कैलिबर को समझिए, अपने टाइम को समझिए, कितना पढ़े हो वो समझिए, वो सब समझने के बाद आप डिसाइड करिए कि आपको कौन सी Strategy फॉलो करनी है, राइट। और उसे कंसिस्टेंटली डेडिकेशन के साथ, फुल फोकस के साथ आप लग जाइए। उसके बाद फिर कोई डेविएशन नहीं आना चाहिए। कुछ भी बनाने से पहले आप दस बार सोचिए, हमसे पूछिए, अपने टीचर से पूछिए, फ्रेंड से पूछिए, सीनियर से पूछिए, टॉपर से पूछिए, जिससे पूछना है पूछिए। एक बार अगर आपने बना लिया तो उसके बाद आपको चेंज, मतलब उसके बाद आप मॉडिफाई कर सकते हो, ऐसी बात नहीं है, लेकिन फिर मतलब उसे फॉलो करना है consistently. Now the important point is कि मैं पहले ही बता दूं, ये 150 दिन की जर्नी कोई आसान नहीं रहने वाली है। मैं आपको पहले ही बता देना चाहता हूं कि ये 150 दिन की जर्नी बिल्कुल ही आ, आसान नहीं रहने वाली, बहुत भयंकर टफ रहने वाली, मतलब आपको नरक के दर्शन होने वाले, मैं सच बता रहा हूं। अगर आप अभी बीटेक में है या पास आउट है, जिस जिस भी कंडीशन में आपको है, आपको नरक के दर्शन हो जाएंगे अगर आप टॉप नॉच रैंक लाने की कोशिश करते हो तो। और 80 प्लस मार्क्स ही टारगेट करिए, दो चार दस नंबर पंद्रह नंबर का आप छोड़ रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि निन्यानवे नंबर लाओगे तो ऐसा तो नहीं है चंद्रमा में नौकरी करने जाओगे, नौकरी तो आपको आईओसीएल में ही करना है। ऐसा तो है नहीं कि चंद्रमा में पढ़ाई करने जाओगे या मंगल ग्रह में पढ़ाई करने जाओगे। पढ़ाई आपको कहाँ करना है, पढ़ाई तो आपको आईएससी बैंगलोर आईआईटी में ही करना है, वो पचासी पचासी नंबर पे मिल रहा है ना भाई, तो काहे लिए सौ नंबर के लिए कोशिश कर रहे हो। तो पहले ट्राई करो कि भैया अस्सी पचासी नंबर का सिक्योर हो जाए, फिर उसके बाद मतलब कुछ कुछ चीजें ऐसी होती है जो बहुत डिफिकल्ट होती है, बहुत कम पूछी जाती, आप थोड़ा साइडलाइन कर सकते हो टाइमिंग, उसके बाद आप उसके बाद उसको आ, फ्यूचर में पढ़ सकते हो जब आपके पास टाइम हो, राइट।
ठीक है, तो आपको जो भी Strategy आप बना रहे हो उसको, उसको आप फॉलो करते रहना है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन क्या आता है यहाँ पे, सबसे बड़ा क्वेश्चन आपके सामने ये आता है कि सर रिसोर्सेज क्या-क्या यूज कर रहे हैं, राइट, रिसोर्सेज क्या-क्या यूज कर रहे हैं। तो हमारे साथ में हैं आ, बहुत ही मतलब टैलेंटेड, मैं मतलब मैं बहुत सारे टीचरों को जानता हूँ इस इंडस्ट्री में, और आ, सी, ये अभिषेक सर को मैं काफी दिनों से जानता हूँ, राइट, और ये पहले जिस ऑर्गेनाइजेशन में मैं काम करता था उसी में वो भी थे, और अभी हम लोग फिर से सेमी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं, और इनका जो तरीका है राइट गाइड करने का वो बहुत ही औसम है। तो मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा अभिषेक सर का कि अभिषेक सर आप थोड़ा सा गाइड करिए बच्चों को कि क्या-क्या रिसोर्सेज उनको यूज करने चाहिए।
Thank you very much sir, Shivam sir. मतलब शिवम सर की बातें सुनकर स्टूडेंट तो मोटिवेट होते ही हैं, टीचर भी अपना नो मोटिवेट होकर अपना बेस्ट you know देना चाहते हैं। तो thank you Shivam sir for this this amazing एक अमेजिंग आप स्टोरीज जो आपने बताया यहाँ पर रिगार्डिंग that student. तो मैं मैं भी शिवम सर से एग्री करता हूँ कि अगर आपने थोड़ी बहुत preparation की है और आप बिल्कुल टारगेट लेकर चल रहे हैं कि आप चाहते हैं कि एक बहुत अच्छा रैंक सिक्योर करना जो कि आपको पीएसयू में हेल्प, पीएसयू में एंट्री के लिए हेल्प करे और या फिर आईआईटी और आईएससी के लिए हेल्प करे, तो इन that case आपको स्ट्रैटेजाइज करना पड़ेगा। ये आप अपने दिमाग में रखिए कि आपको Strategy बनानी पड़ेगी। मतलब आप थोड़ा सा कन्वेंशनल जो हमारी स्टडी रहती है, जैसे मेरे पास बहुत टाइम है, अभी दो साल का टाइम है preparation करने का, तो मैं एक कन्वेंशनल स्टडी से पढ़ूंगा, मैं धीरे धीरे चलकर फाउंडेशन मजबूत करूंगा, उसके बाद फिर मैं मतलब मैं टाइम ले सकता हूं अपना सेटल, जैसे टेस्ट मैच में जैसा होता है, मैं टाइम ले सकता हूं अपना सेटल होने के लिए, फिर एक बार मैं सेट हो गया फिर मैं फिर यहाँ पर फिर अपने परफॉर्मेंस जो है दिखाना शुरू करूंगा। लेकिन यहाँ पर अब क्योंकि आपके पास टाइम कम है तो आपको इसको स्ट्रेटेजाइज करना पड़ेगा कि आप क्या-क्या रिसोर्स यूज कर सकते हैं। So PYQ, previous year question, जब भी आप देखिए आपको कंटेंट तो पढ़ना ही पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि आपको कॉन्सेप्ट आता है। अगर आपने बीटेक में बहुत भी अच्छे रहे हो तो भी आपको एक बार एक बार फैकल्टी को सुनना ही पड़ेगा कि वो कॉन्सेप्ट कौन-कौन से हैं जो GATE में जनरली पूछे जाते हैं। और आप यकीन नहीं मानेंगे कि क्वेश्चंस के कुछ फॉर्म, मैं ये नहीं कह रहा हूं पूरा का पूरा पेपर ही रिपीट हो रहा है, बट कुछ फॉर्म में क्वेश्चन जो है बिल्कुल रिपीट उस फॉर्म के क्वेश्चन, वैसा क्वेश्चन तो नहीं आएगा एज it is, but उस फॉर्म के क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो आप बिल्कुल ये मानकर चलिए कि अराउंड आप अगर 65 क्वेश्चन है तो उसमें से 30% क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनका, जिनको आपने कहीं ना कहीं पहले पीवाईक्यू में देखा होगा।
तो पहली ये बात है कि आप अगर 80 प्लस मार्क्स अगर आ रहे हैं आपकी, आप टारगेट कर रहे हैं या टारगेट करना चाहते हैं, तो पीवाईक्यू का कवरेज बहुत जरूरी है। और जब मैं पीवाईक्यू के कवरेज की बात करूं तो मैं ये चाहूंगा कि वो क्वेश्चन आपको बिल्कुल पूरी तरह से याद रहे, कॉन्सेप्चुअली ऑल्सो, और वहां पे अगर आपने उसको सॉल्व करते समय अगर कोई मिस्टेक किया हो तो वो भी बिल्कुल आपको याद रहे। तो पीवाईक्यू का कवरेज बहुत ज्यादा जरूरी है और रीजन बस इतना ही है कि हमारे क्वेश्चंस में कुछ फॉर्म ऑफ क्वेश्चन जो है एज इट इज ही आ जाते हैं और वो आपको हेल्प करते हैं कि हाँ यहाँ पे इजी मार्क्स मार्क्स फेच करने के लिए। तो पहला स्ट्रेटेजाइज प्रॉपरली कीजिए और स्ट्रेटेजी के समय आप पीवाईक्यू को बिल्कुल टारगेट कीजिए। और ये बिल्कुल आपको पता रहना चाहिए कि आप अगर कंप्यूटर साइंस को टारगेट कर रहे हैं या मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स, तो उसमें कंसंट्रेशन कहां पर है, ठीक है, कंसंट्रेशन कहां पे। जैसे कुछ चीजें हम बिल्कुल अच्छी तरह से जानते हैं कि एप्टीट्यूड 15 मार्क्स का आना है और ब्राउज़र में प्रॉपरली लिखा हुआ है कि आपके 13 मार्क क्वेश्चन जो है वो मैथमेटिकल ओरिएंटेड रहेंगे, ठीक है। तो आप ये समझ, यहाँ पे जो जब आप स्ट्रैटेजी बनाते हैं तो ये सब चीजें भी जरूरी हो जाती हैं कि आप अगर ये कह रहे हैं कि 15 का एप्टीट्यूड है और 13 मार्क्स ऐसा लिखा हुआ है, तो देखिए आप यहाँ पे 28% और लगभग लगभग, क्योंकि मैथमेटिक्स कभी-कभी वेरी कर जाता है, जैसे कंप्यूटर साइंस में तो वेरी कर ही जाता है कभी-कभी, लगभग लगभग 30% जो आपका जो वेटेज अराउंड है वो मैथमेटिक्स के अराउंड आ जाता है और इन दैट केस आप उसको पहले अच्छे से कवर कर लें। बच्चे जनरली मैंने देखा है सीएस के बच्चे या अदर बच्चे मैथमेटिक्स उतना पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि सीएस में प्रॉपरली क्या है मैथमेटिक्स से उतना ज्यादा कनेक्ट वो नहीं कर पाते हैं, उनको लगता है कि ये एलियन चीज है। बट आप थर्टी पर ट्वेंटी एट परसेंट ये लिखा हुआ है और कभी-कभी ये थोड़ा वेरी करके ज्यादा भी हो जाता है, कम तो नहीं होगा। तो इन दैट केस आप ये समझिए कि ये एक स्ट्रैटेजी का हिस्सा हो सकता है कि 30% क्वेश्चन आपके मैथमेटिकल ओरिएंटेड है। तो पीवाईक्यू एक कवरेज अगर आप अच्छा खासा करते हैं, अब अवेलेबल तो 1991 और कहीं-कहीं तो 87 से भी पीवाईक्यू अवेलेबल है, तो क्या सर पूरा करें, है ना। तो आप ये याद रखिए कि इस ईयर में जो पेपर आएगा 25 का जो पेपर आएगा उसका जो रिफ्लेक्शन है वो बहुत ज्यादा रहेगा प्रीवियस कुछ ईयर का, मतलब वो वैसा पेपर ज्यादा दिखेगा जैसा 24 में था या 23 या 21 में था। बहुत ज्यादा पीछे अगर आपके पास, अगर पीवाईक्यू में भी अगर आपको ऐसा लगता है कि हाँ थोड़ा और टाइम कम है, तो आप पीछे पीछे से, मतलब 24 से बैकवर्ड जाने की कोशिश करें जहाँ तक आप जा सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे आपको प्रॉपर रिफ्लेक्शन मिलेगा कि मॉडर्न टाइम में, मॉडर्न टाइम मतलब रिसेंट टाइम में किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं। बहुत ज्यादा पीछे चले जाइएगा तो आपको लगेगा gate exam कुछ है ही नहीं और इसको तो बड़ा आसानी से क्रैक किया जा सकता है। But over the period of the time level भी इंप्रूव हुए हैं और टॉपिक्स में डेप्थ भी थोड़ी बढ़ी है। तो इन that case आप ये समझिएगा कि पीवाईक्यू आप टारगेट करें तो मैंडेटरी है कि आप पिछले 10 साल के जितने भी सेट्स हों, सेट 1, सेट 2, सेट 3, क्योंकि नंबर ऑफ सेट्स भी बढ़े हैं, सारे आप कंप्लीट करके जाएँ और जहाँ तक हो सके कि उन चीजों को याद रखें। तो that is the importance of PYQ। और यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि 30 to 40 marks we can get after solving PYQ। ठीक है, तो ये, आ, ये स्टेटमेंट थोड़ा सा आपको एग्जेजरेटेड लगेगा कि हाँ थोड़ा ज्यादा बोल दिया सर ने thirty to thirty five to forty marks, but आप अगर एक्सपीरियंस करेंगे इस चीज को या बाद में एक्सपीरियंस करें पेपर के बाद या एक्सपीरियंस फैकल्टी की बात माने, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है कि 30 टू 55 मार्क्स वाले कॉन्सेप्ट्स रिपीट हुए हैं। ठीक है, तो ये एक आपका रिसोर्स हो सकता है। दूसरा प्रॉब्लम ये है, जो दूसरा रिसोर्स है जो बहुत यूजफुल है, और आप ऑनेस्टली मैं आपको ये कहूँगा कि जो टीचर गेट इंडस्ट्रीज में हैं वो बहुत मेहनत करते हैं टेस्ट सीरीज को प्रिपेयर करने के लिए। देखिए आपका गेट ऑर्गेनाइजर, जो भी ऑर्गेनाइजर है, जैसे इस बार रुड़की का पेपर आ रहा है, तो गेट ऑर्गेनाइजर के पास चांस है, केवल चैलेंज है 65 अच्छे क्वेश्चन क्रिएट करने का। गेट इंडस्ट्री में आपके फैकल्टी बहुत मेहनत करते हैं कि आपको लगभग लगभग 10 टेस्ट सीरीज, मतलब सिक्सटी सिक्स फिफ्टी क्वेश्चंस वो आपको एक्सपीरियंस कर दे सके, 650 क्वेश्चन का एक्सपीरियंस दे सके, वो भी हाई क्वालिटी के साथ। अब स्टूडेंट का पर्सपेक्टिव ये है कि एज अ स्टूडेंट मैं भी डरता था टेस्ट सीरीज देने, देने से, क्योंकि मुझे ये डर था, मेरा जो डर था वो ये था कि मेरे अगर कम मार्क्स आए तो मैं डीमोटिवेट हो जाऊँगा। फैक्ट ऑफ द मैटर ये है कि ये जो टेस्ट सीरीज होती हैं ये आपके वीकनेस को आइडेंटिफाई करने के लिए होती है। मतलब आप ये पता कर सकें कि आप कौन से कॉन्सेप्ट में अच्छे हैं या कौन सा कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन आप बार-बार गलत कर रहे हैं, या किस चीजों में आपकी स्ट्रेंथ डेवलप है ऑलरेडी और किस चीजों पे फोकस करना है।
मेन जो बात है कि बच्चे इस चीज को भूल जाते हैं कि पीवाईक्यू से वो अपने परफॉर्मेंस को जज करते हैं कि भाई मैं अगर इस मार्क्स में आ रहा हूं तो मैं इसी मार्क्स में आऊंगा। आपको ऐसा नहीं सोचना है, आपको ये सोचना है कि ये जो पीवाईक्यू, ये जो आपके टेस्ट सीरीज जो है वो आपको हेल्प करेंगे in further developing more knowledge और अपने कॉन्सेप्ट को स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ और बढ़ाने के लिए। तो इन that case मैं ये कहूंगा कि टेस्ट सीरीज में आपको अपने आप को कभी भी जज नहीं करना है और सिस्टमेटिकली जितना भी 150 डेज बचा है, variety of test series institute offer करते हैं। जैसे pw में भी हम uh, शुरुआत करते हैं टॉपिक वाइज, मतलब आप समझिए कि एक सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज टेस्ट हैं, टॉपिक वाइज मतलब एक सब्जेक्ट को भी और बांट दिया गया है छोटे-छोटे पार्ट्स में टॉपिक वाइज। उसके बाद आप आते हैं S W T subject wise, मतलब एक सब्जेक्ट के ऊपर टेस्ट, उसके बाद मल्टी सब्जेक्ट टेस्ट, उसके बाद आप आते हैं फाइनली जो पीवाईक्यू का फॉर्मेट। आप ये समझिए कि इंडस्ट्री कितनी प्लानिंग कर रहा है, गेट pw कितनी प्लानिंग कर रहा है कि किस तरह से आपको प्रॉपर एक सब्जेक्ट का प्रॉपर कवरेज दिया जाए बाय TWT, SWT subject का पूरा पूरा अंडरस्टैंडिंग पूरा रिवाइज कीजिए, सब्जेक्ट, अ, टेस्ट में आइए। उसके बाद पूरे मल्टी सब्जेक्ट, दो तीन सब्जेक्ट जो रिलेटिव हैं कंबाइन करके, और फाइनली टेस्ट सीरीज में आकर आप अच्छा परफॉर्म कीजिए। इतने लेवल पे आपकी preparation कराई जा रही है। अब फैक्ट ऑफ मैटर यह है कि बच्चे टेस्ट सीरीज से घबराते हैं और ये मुझे ये बिल्कुल कहने, कहते हुए मतलब थोड़ा सा अच्छा भी नहीं लग रहा है कि बच्चे टेस्ट सीरीज कंप्लीट ही नहीं करते हैं, ठीक है, वो केवल प्रोक्रेस्टिनेट करते हैं, ठीक है। ये एक स्ट्रैटेजी जो है, मतलब नॉर्मल स्ट्रैटेजी है, डिलेइंग स्ट्रैटेजी, कल करेंगे, हाँ, आज का काम कल करेंगे, कल का काम परसों। तो प्रोक्रेस्टिनेट कर करके वो फाइनली हर चीज को, पूरी preparation को जनवरी में लाके छोड़ देते हैं, जब आपके पास एक महीना बचा रहता है। So that should be avoided. और आपकी जिम्मेदारी है कि इस टेस्ट सीरीज को दिल में ना लेते हुए धीरे धीरे आप सब्जेक्ट रिवाइज करें, टेस्ट दें। इससे आपको वीकनेस और आपके स्ट्रेंथ का पता चलेगा, आपको ये भी पता चलेगा आप किस सब्जेक्ट में अच्छे हैं और कौन से कॉन्सेप्ट पे आप, आपको और वर्कआउट करना है। नेक्स्ट है आपका स्टैंडर्ड बुक्स, आप रिफर कर सकते हैं। आ, यहाँ पे ये जो स्टैंडर्ड बुक का जो कॉन्सेप्ट है, आ, मैं अगर आप 150 डेज में हैं, आ, preparation कर रहे हैं और आज के बाद अगर 150 बचे तो इसका स्कोप जो दो, दो यहाँ पे मैंने लिखा है कि आप स्टैंडर्ड बुक रिफर कीजिए and that will help you to fetch this marks. यहाँ पे ये थोड़ा सा उतना रेलिवेंट नहीं रह जाता। इसका मतलब ये नहीं मैं आपको डिस्करेज कर रहा हूं, क्योंकि टाइम कम है, तो मैं आपको यहाँ पे ज्यादातर ये सजेस्ट करूँगा कि आप फैकल्टी से कनेक्ट बढ़ाएँ, ठीक है। स्टैंडर्ड बुक अगर आप पढ़ सकते हैं तो डेफिनेटली आप दो या तीन चैप्टर पहले के जरूर पढ़ें, लेकिन आपको कॉन्सेप्ट में कमांड लाने के लिए अपने फैकल्टी से कनेक्ट करना पड़ेगा। आपको फैकल्टी से Strategy पूछनी पड़ेगी, सर कि अगर मैं ये वाला अगर कर रहा हूँ इन दैट केस, हाँ, तो आप ये बताइए कि इसमें मैं क्या पकड़ू क्या छोड़ू, क्योंकि अभी टाइम कम है। और with the experience I can say कि हाँ, थोड़ी सी ऐसी Strategy बनाई जा सकती है कि जहाँ पर आप थोड़ा सा सेलेक्टिव हो सकते हैं, क्योंकि टाइम कम है, सेलेक्टिव स्टडी जहाँ पर आपको करनी ही पड़ेगी to get maximum out of yourself, है ना। तो in that case standard book बिल्कुल आप दो या तीन चैप्टर पढ़िए, बट इसके साथ ही फैकल्टी से भी कनेक्ट रहिए जो आपको ये बिल्कुल बता सकें कि क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है, ठीक है। तो इन दैट केस आप वहाँ से थोड़ी और Strategy आप और डेवलप कर सकते हैं। एंड pw में ऐसा कोई मतलब आप किसी भी ऐसे फैकल्टी को नहीं नहीं पाएँगे जो स्टूडेंट से कनेक्ट नहीं होना चाहता, ठीक है। तो ऑल फ्रेंडली, और हम चाहते हैं कि आप परफॉर्म करें, और इसी वजह से ही मतलब चैनल्स और डिफरेंट मीडियम के थ्रू आप फैकल्टी से कनेक्ट कर सकते हैं। चलिए आगे की जो Strategy है revision strategy, इसके बारे में आपको डिटेल में थोड़ा और बताएँगे हमारे Shivam sir. Over to you Shivam sir.
Thank you, thank you very much Abhishek sir. So Abhishek sir ने बहुत ही शानदार तरीके से आपको बताया कि देखो यार 80-85 नंबर अगर आप टारगेट करके चल रहे हो तो 30 से 40 नंबर आपको डायरेक्टली मिल जा रहे हैं कहीं ना कहीं पीवाईक्यू की हेल्प से। अगर आप पीवाईक्यू एक दो बार लगा लेते हो अच्छे से, और पीवाईक्यू को लगाने का मतलब ये नहीं कि सिर्फ आप अपना टाइम पास करके एक, एक फॉर्मेलिटी कर, नहीं, उसके पीछे का जो कॉन्सेप्ट है वो आपको समझना, क्योंकि सर ने एक बहुत बड़ी बात बोली कि यार क्वेश्चन एज इट इज कभी नहीं आएगा। 30 से 40 नंबर जो मैं बोल रहा हूँ वो मैं ये बोल रहा हूँ कि कॉन्सेप्ट रिपीट हो सकता है, सिमिलर टाइप का प्रॉब्लम आएगा लेकिन लैंग्वेज बदली होगी, डेटा बदला होगा। तो ये आपकी अंडरस्टैंडिंग पे डिपेंड करता है, ये आपके एप्टीट्यूड पे डिपेंड करता है कि आप इस बात को जज कर पाते हो कि नहीं कि पहले पहले ऐसा क्वेश्चन कर लिया। पर हाँ, अगर आप सही तरीके से 2 या 3 बार पीवाईक्यू लगाते हो तो आपको 30 से 40 नंबर मिल जाता है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि जो क्लास में आपको पढ़ाया गया, क्लास वाली प्रॉब्लम्स और डीपीपीज वो तो करने ही करने, फिर टेस्ट सीरीज, और सर ने बताया कि तुम्हें फियर नहीं होना चाहिए, आपको बस ये समझना है कि टेस्ट सीरीज हम दे रहे हैं अपने इंप्रूवमेंट के लिए, करेक्ट। ये बहुत अच्छी बात है कि आप टेस्ट सीरीज में आपके नंबर बहुत खराब आ रहे हैं, इसको निगेटिव मत लीजिए, right. It's better to fail today, it's better to fail in test series rather than failing in the in that your big day, right. तो अपने मेन दिन में फेल होने से अच्छा है आज फेल हो जाओ यार, हैं। और फेल मतलब फेल तो मतलब आशीर्वाद है भगवान का, मैं बता रहा हूँ, फेल होना तो आशीर्वाद है। और तुम कौन सा, मतलब जब इस बात से एडिसन जैसा आदमी नहीं बच पाया है फेल होने से, आइंस्टाइन जैसा आदमी नहीं बच पाया, एडिसन ने हजारों एक्सपेरिमेंट, एक हजार experiment, more than one thousand experiment किए बल्ब बनाने से पहले, बताइए वो आदमी जब नहीं बच पाया तो तुम एक टेस्ट सीरीज से फेल होने में क्या डर रहे हो यार। ये आप महानायक कहे जाने वाले हमारे अमिताभ बच्चन साहब, लगातार सत्रह अट्ठारह फिल्में फ्लॉप देने वाले, फिर उन्होंने, फिर उन्होंने उनकी एक फिल्म आई जंजीर, सुपर डुपर हिट गई, तब से उनका करियर हुआ बा। नहीं तो बताइए सत्रह लगभग करियर खत्म था भाई साहब, आप समझ रहे हो। ऐसे ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, राइट। वो आ, आ, जो हैरी पॉटर की जो राइटर है, हैरी पॉटर की जो राइटर है, मुझे नाम एग्जैक्टली नहीं याद आ रहा है, आपको नाम याद है?
जेके रॉलिंग,
क्या नाम है सर?
जेके रॉलिंग।
जेके रोलिंग, हाँ। तो जेके रोलिंग ने मतलब कितना ट्राई किया था, मतलब इतना रिजेक्शन हुआ था उनका, मोर देन ट्वेंटी टाइम, ट्वेंटी जो पब्लिकेशन हाउसेस थे उन सबने रिजेक्ट कर दिया था, ये क्या बकवास लिख रही, कुछ भी अंड बंड लिखे पड़ी और निकलो, ये सब नहीं चलेगा। लेकिन, लेकिन जब वो पब्लिश हुई तो आज तक की हिस्ट्री में सबसे ज्यादा बेस्ट सेलर बुक, बुकों में से एक है, वो भी इतनी सीरीज सात आठ बुक्स का सेट बनाना आसान काम था क्या? तो मतलब फेल होना तो मतलब देखो सक्सेस होने की एक निशानी है। फ्यूचर में आप सक्सेस होने वाले हो। तुमको क्या लगता है घोड़े से वही गिरता है जो घोड़े पे चढ़ता है। टेस्ट सीरीज तुमने टेस्ट सीरीज में नंबर खराब हो गए सर नहीं देंगे, तो मतलब तुम ये बोल रहे हो कि मैं घोड़े में एक बार चढ़ा, मैं गिर गया, अब मैं नहीं चढ़ूँगा, अब मैं सीधे शादी वाले दिन घोड़ी पे बैठूँगा। अगर उस दिन गिर गए तब क्या होगा? हैं? उस दिन ना गिरो, उसी लिए तो बैठा जा रहा है। आप समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूँ, राइट? तो यही चीज सर आपको बता रहे थे कि टेस्ट सीरीज से घबराना नहीं है, राइट। टेस्ट सीरीज तो है ही आपको गिराने के लिए, आपको, आपको गिराएगी, पटकेगी, इधर पटकेगी उधर पटकेगी, पैंतीस नंबर चालीस नंबर, जो सब्जेक्ट सबसे इंपॉर्टेंट सबसे स्ट्रांग था उसके चार क्वेश्चन गलत, ये सब होने वाला है तुम्हारे साथ। मैं बताया कि नरक के दर्शन होने वाले हैं अगले अगले कुछ महीनों में, आपके दो तीन महीनों में, मतलब कॉन्फिडेंस एकदम चूर चूर हो जाएगा। जिस सब्जेक्ट में सबसे ज्यादा कॉन्फिडेंस है वही कॉन्फिडेंस गिरा दे रहा है। लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि भाई ये सब स्टेपिंग स्टोन्स हैं, ये प्रॉब्लम, ये failures are come to pass, not like stay करने के लिए नहीं आई है। समझ में आ रहा है, राइट? तो जब सक्सेस आपके पास आएगी ना, वो स्टे करेगी, वो रहेगी आपके साथ, राइट? ओके, तो ये अब अब हम लोग बात करते हैं रिवीजन Strategy की। तो सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि रिवीजन का मतलब ये होता है, रिवीजन का मतलब किताब खोल के पढ़ना नहीं होता है। मैं समझ रहे हो, रिवीजन का मतलब ये ना सर रिवीजन कैसे करें, मैं सोच रहा हूँ कि आ, किसी का रिवीजन का शॉर्ट नोट्स ले लूँ। एक मेरे भैया थे, उन्होंने शॉर्ट नोट्स बनाया था, सर उनका ले लूँ क्या, हैं, उसको रिवीजन बोलते हो, राइट? या फिर किसी और का नोट्स लेके किसी टीचर से आप मतलब रिवीजन कर रहे हो, राइट? अभी बहुत सारे रिवीजन सेशन आएँगे मार्केट में, हैं? थोड़े दिन बाद आप देखोगे मार्केट में खूब सारे रिवीजन सेशन आएँगे। जिस चीज को आपने पढ़ा ही नहीं है उसका रिवीजन कैसे कर सकते हो? रिवीजन का मतलब है जो आपने पढ़ा है एग्जैक्टली वही पढ़ना है। समझ में आ रहा है? अगर आपने थर्मोडायनेमिक्स मुझसे पढ़ी है तो आपको मेरे साथ ही रिवीजन करना है, क्योंकि सबका पढ़ाने का तरीका अलग होता है। ऐसा ना हो कि मैंने कुछ पढ़ाया है, तुम रिवीजन किसी और से कर रहे हो और वहाँ जाके वो कंफ्यूज कर दे रहा है, तो वो रिवीजन एक्चुअली घातक हो जाएगा। तो सबसे बेस्ट रिसोर्स क्या है? सबसे बेस्ट रिसोर्स रिवीजन का ये है खुद के बनाए हुए शॉर्ट नोट्स। ये क्या है, इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पे? शॉर्ट नोट्स इंपॉर्टेंट नहीं है, खुद के बनाए हुए शॉर्ट नोट्स सबसे बेस्ट रिसोर्स है। खुद के बनाए हुए शॉर्ट नोट्स लगाओ, उसके बाद क्वेश्चन लगाओ। अगर क्वेश्चन लग रहा है तो कोई सेशन वेशन अटेंड करने की जरूरत नहीं, मेरा भी सेशन अटेंड करने की जरूरत नहीं। अब क्या हो रहा है, अब मान लीजिए कि आपको शॉर्ट नोट्स बनाने के करने के बाद भी आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, आपसे क्वेश्चन नहीं बन रहा है, तो आपको उसी फैकल्टी के रिवीजन सेशन में जाना है जो यूट्यूब में फ्री ऑफ कॉस्ट होते रहते हैं, उसी फैकल्टी के सेशन। मैं मैं कह रहा हूं कि अगर आप मेरे स्टूडेंट नहीं तो आप मेरे पास मत आओ थर्मल पढ़ने, आपने थर्मल कहीं और से पढ़ी है, बेटर है कि उसी फैकल्टी से आप पढ़िए, राइट? क्योंकि मेरा पढ़ाने का तरीका अलग है, जो आपने पढ़ा है वो तरीका अलग है, राइट? और रिवीजन क्या है, आपको मल्टीपल टाइम्स करना है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, दो लड़के हैं मान लीजिए, एक लड़का का नाम है ए, दूसरे लड़के का नाम है बी। ए क्या करता है, ए बहुत ही टैलेंटेड लड़का है और बहुत सिस्टमैटिक चलता है, बहुत धीरे धीरे एकदम डेप्थ में पढ़ता है। कैसे पढ़ता है? डेप्थ में। अब बचे कितने, मान लीजिए लास्ट के दो महीनों में आपके पास सिलेबस खत्म हो जाता है, आप सिर्फ रिवीजन कर रहे हो, तो ये लड़का एकदम डेप्थ में पढ़ता है, सारा कुछ एकदम डिटेल में, हर एक चीज, पूरा बड़ा नोट्स, पूरा नोट्स पढ़ता है, दोबारा क्वेश्चन लगा, सब कुछ करता है, और पूरे दो महीने में दो बार रिवीजन कर पाता है मैक्स टू मैक्स।
या इवन मुझे लगता है दो बार इतने डिटेल में पढ़ता है, दो बार भी नहीं कर पाएगा, मान लीजिए एक बार रिवीजन कर पाता है। ये बी थो, थोड़ा नालायक टाइप का स्टूडेंट है, राइट, बी थोड़ा नालायक टाइप का स्टूडेंट है, सब काम जल्दी जल्दी में रहता है इसका, राइट, सब काम क्या रहता है जल्दी जल्दी में। तो ये क्या करता है, ये एकदम बहुत तेज पढ़ता है, मतलब शॉर्ट नोट्स पढ़े, शॉर्ट नोट्स पढ़े, क्वेश्चन लगाए, क्वेश्चन आ गए तो लॉन्ग नोट्स को तो छुआ भी नहीं, इन डेप्थ कुछ भी नहीं देख रहा है, केवल शॉर्ट नोट्स पढ़ रहा है, क्वेश्चन लगा रहा है, आगे बढ़ जा रहा है। नालायक है ना ये बी वाला, ठीक है। फिर उसके बाद जिस सब्जेक्ट में शॉर्ट नोट्स से क्वेश्चन नहीं लग रहा है, सिर्फ उस सब्जेक्ट का नो, लॉन्ग नोट्स देख रहा है, अदरवाइज बस शॉर्ट नोट्स, क्वेश्चन लगाओ, टेस्ट सीरीज लगाओ, आगे बढ़ो। ऐसे कर करके वो क्या कर रहा है, पंद्रह दिन में सारे सब्जेक्ट पढ़ डाल रहा है, दो तीन दिन में एक सब्जेक्ट का रिवीजन कर डाल रहा है। और उसने चार बार रिवीजन किया, चार बार रिवीजन किया, जल्दी जल्दी, fast fast fast, same फॉर्मूले फास्ट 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 बार बार पढ़ रहा है। आप बताइए किसका सिलेक्शन होने वाला है, आपको क्या लगता है? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना ये बात, भले आप रिकॉर्डिंग देख रहे होगे कि किसका सिलेक्शन होना है। मैं आप, आपका ओपिनियन क्या है, मेरा ओपिनियन नहीं है, मेरा जजमेंट है ये। ओपिनियन तो मैं देता ही नहीं हूं, मैं आपको जजमेंट दे रहा हूं कि इसका सिलेक्शन होगा, इसका सिलेक्शन होगा, इसका सिलेक्शन, सिलेक्शन मतलब रैंक इसकी अच्छी आएगी, राइट। आपको क्या है, रिवीजन हमेशा फास्ट होना चाहिए। जब आप पहली बार पढ़ रहे हो तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं, फैकल्टी धीरे पढ़ाएगा धीरे पढ़ना पड़ेगा, फैकल्टी तेज पढ़ाएगा तेज पढ़ना पड़ेगा, वो आपके ऑप्शन में है ही नहीं। लेकिन रिवीजन आपके ऑप्शन में है। रिवीजन आपको ज्यादा बार करना है, जल्दी जल्दी करना है, फास्ट फास्ट करना है। समझ में आ रहा है, राइट? ये साइंटिफिकली है, मतलब मैं कोई हाइपोथेटिकल चीज नहीं बता रहा हूँ, राइट? ये एकदम वेल प्रूव्ड है, राइट? अगर आप रिवीजन कर जाओगे, गूगल में सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। तो आपको वीकली रिवीजन करना है, मंथली रिवीजन करना है, शॉर्ट नोट्स का बनाना है, और साथ में क्या है कि जब भी आप रिवीजन, रिवीजन का मतलब कई बार लोगों को लगता है कि मैं बस कॉपी वो अपना शॉर्ट नोट्स लूंगा, ऐसे ऐसे पढ़ता रहूंगा, ऐसे लेट जाऊंगा पढ़ता रहूंगा, D Q equal to D U plus D W S two minus S one equal to C P L N T two by T one minus R L N P two by P. ऐसे नहीं होता भैया, ऐसे नहीं हो चलेगा। आपको एटलीस्ट जैसे एक टॉपिक आपने पूरा रिवाइज किया, उसके फॉर्मूले, उसके मेन मेन कॉन्सेप्ट सब रिवाइज किए, तो कम से कम चार क्वेश्चन लगाओ, कम से कम तीन चार क्वेश्चन लगाओ। पहले रिवीजन में क्या करो कि पुराने क्वेश्चन लगाओ जो ऑलरेडी लगा चुके हो। दूसरे में क्या करो कि आ, कुछ बहुत पुराने लगा लो, कुछ नए लगा लो। तीसरे रिवीजन में पूरे नए क्वेश्चन, चौथे में पूरे नए क्वेश्चन। समझ में आ रहा है? तो ये इस तरीके से आपको अपने आप को प्लान करना है। कुल मिला के देखो यार, ऐसा तो है नहीं चीजें तुमको पता नहीं है कि सिर्फ मैं बताऊंगा तभी आपको पता चलेंगी, चीजें मोस्टली आपको पता है, राइट। पर पॉइंट क्या है कि आप जो प्लानिंग करते हो ना, वो यहां पे कर रहे हो दिमाग में। अरे सर दिमाग में तो क्या घुटनों में करें? नहीं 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 नहीं, आप समझे नहीं। दिमाग से प्लानिंग जरूर करना, ये बात सच है, लेकिन लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है।
लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। विश्वास मानिए, ये एमआईटी की की हुई आ, आ, सर्वे है जिसमें ये पता चला था कि दुनिया में सिर्फ तीन परसेंट लोग हैं, दुनिया में सिर्फ तीन परसेंट लोग हैं जो अपने गोल और प्लानिंग को सिस्टमैटिकली कहीं पे लिखते हैं और वही सक्सेसफुल होते हैं। वो मतलब वही सक्सेसफुल, ये गलत वर्ड बोल दिया मैं, मतलब ये तो सक्सेसफुल होते ही होते हैं, ऐसा मैं बोलना चाह रहा हूं। कई ऐसे भी होते हैं जिन्होंने नहीं लिखा होता है जिंदगी में कहीं, फिर भी सक्सेसफुल हो जाते हैं, वो अलग बात है, लेकिन इससे आपके सक्सेस होने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। तो मेरा पॉइंट क्या है कि आपको सब कुछ पता है, कुछ नहीं पता है तो हम काहे लिए हैं भाई। हम जब तक जिंदा हैं तब तक आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, कमेंट बॉक्स जिंदा है, राइट। तो आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करना है कि जो भी आपकी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जो भी आपको डाउट आ रहा है, आपको लगता है कि सर ये चीज हमें प्लानिंग में समझ में नहीं आ रही, कैसे इसको प्लान आउट करें, इस प्रॉब्लम को कैसे ओवरकम करें, वो आप कमेंट बॉक्स में लिख दो, टेलीग्राम में लिख दो, किसी इंडिविजुअल फैकल्टी जिसको जो आपको पसंद आता हो, राइट, उससे आप पूछ लो। और उसके बाद अपनी जो प्लानिंग है ना उसे आप लिखो। सर लिखने में टाइम बहुत वेस्ट होता है, अरे टाइम तो कहाँ कहाँ वेस्ट करते हो क्या हमको नहीं पता है, राइट। हम तो तुम्हारी स्टेज में थे ही नहीं कभी जिंदगी में, हम तुम तो पहली बार जिंदगी में गेट दे रहे हो, हमने तो कभी दिया ही नहीं, हमको तो पता ही नहीं बीटेक में क्या क्या होता है, ठीक है। तो टाइम कहीं और बचा लो, बचा सकते हो तुम, राइट। तो टाइम कहीं और बचाओ, इस पे प्रॉपर टाइम दो, अपनी स्ट्रैटेजी को प्रॉपर लिखो, अपने प्लानिंग को प्रॉपर लिखो, कब टेस्ट देना है, कब रिवीजन करना है, कौन सा सब्जेक्ट स्ट्रांग है, किसमें कितने नंबर आ रहे हैं, पूरा एनालिसिस करो, किसमें वीक है, वीक है तो कौन सा टॉपिक वीक है, वो सारा कुछ लिखो लिखो लिखो। दिमाग में रखने से नहीं होगा, दिमाग से चीजें उतर जाती हैं भाई। क्लियर है? तो this is the last you know thing from my side. मेरा लास्ट सजेशन ये है कि आप पूरी प्लानिंग को अपने पेपर पे, पे लिखिए और उसको स्ट्रिक्टली एग्जीक्यूट कर लिए कंसिस्टेंसी के साथ, ठीक है। सो, मैं लास्ट में अभिषेक सर से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि सर आप बच्चों को कुछ ऐसा टिप दीजिए, कुछ ऐसा सजेशन दीजिए जो उनको उनकी स्ट्रैटेजी बनाने में हेल्प करे।
आ, जी सर, सो, आ, सारी बातें मतलब ऐसा कुछ नहीं है जो शिवम सर ने छोड़ा है कि आप क्या करें या क्या ना करें। बेटा मैं एक चीज आपसे बस लास्ट में यही कहूंगा कि आपको ना फाइनली उस तीन आवर को, थ्री आवर्स को मैनेज करना है, ठीक है। और इसके साथ क्या होता है ना कि बार-बार क्या करते हैं कि हम केवल पढ़ते रहते हैं, तो इन that case इन दैट केस वहाँ पे क्या है ना, आपको वो थ्री आवर में मैनेज करने के लिए एग्जामिनेशन टेम्परामेंट है, जो क्वेश्चन सॉल्विंग एटीट्यूड है, वो जो वो जो मैनेजमेंट है टाइम का, उसको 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 मैनेज करना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मेरा लास्ट सजेशन बस इतना ही है बेटा कि आप जो है वो तीन घंटे, ठीक है, जैसा वो चक दे इंडिया में जो डायलॉग था ना इन that case, हाँ, तो उसी तरह से उस चार घंटे को, तीन घंटे को आप प्रॉपरली मैनेज कर लें और उसको बार बार एक्सपीरियंस करें, सो that आप जो है फाइनली जब फाइनल डे है ना, जो जजमेंट डे या जो जो आए वहाँ पर, तो इन that case आप वहाँ पर बिल्कुल घबराए ना। तो इसी के साथ ही मैं मैं इस सेशन को एंड करूँगा कि बाकी सारी बातें जो यहाँ पे डिस्कस हुई उसी हिसाब से एग्जामिनेशन का टेम्परामेंट डेवलप करना बहुत जरूरी है। और उसके बाद आप जो है बाकी सारी चीजें तो चलती रहेंगी, रिवीजन टेस्ट सारा चलता रहेगा, लेकिन वो तीन घंटे कैसे मैनेज करने हैं उसकी प्लानिंग पहले से करके जाइए। ये भी प्लान करके जाइए कि अगर बॉल आपके कोर्ट में नहीं आई, मतलब एक क्वेश्चन ऐसा आ गया, ठीक है, ऐसी सिचुएशन आ गई कि आपसे लगातार तीन क्वेश्चन नहीं बने, उस सिचुएशन में आप कैसे रिएक्ट करेंगे, ये जरूरी है। क्योंकि अगर आपने इसकी preparation नहीं की कि चार पाँच क्वेश्चन आपसे लगातार या नहीं बने, उसके बाद आपका नर्वस ब्रेकडाउन हो गया, उसके बाद आपसे जो बनने वाला है वो भी नहीं बनेगा। तो इसके लिए भी आप रेडी रहिए। ऐसा हो सकता है कि तीन चार क्वेश्चन आपसे ना बने, उसके बाद आप जो है अगर नर्वस हो गए तो फिर कहानी खत्म है वहाँ पर, लेकिन इसके लिए भी रेडी रहिए, ऐसा हो सकता है। और पाँचवें क्वेश्चन से हो सकता है आपके उसके बाद के सारे क्वेश्चन बन जाए। तो इसी के साथ ही मैं ये सेशन एंड करूँगा। I hope कि ये सारा सेशन, सारी बातें जो यहाँ पे कही गई हैं वो आपको अच्छी तरह से समझ में आई होंगी और इससे आपके preparation, आपकी गेट जर्नी में हेल्प होगा। With that, thank you very much, best of luck.